क्या आपको पता है, हरिद्वार में एक मरक्यूरी यानी पारे से बना ऐसा शिवलिंग है, जिसकी पूजा कर रावण ने अपनी लंका को स्वर्ण में तब्दील कर लिया था। हरिद्वार का परदेश्वर महादेव मंदिर में शिवलिंग पारे का बना हुआ है। रावण के शिव स्तुति की जब चर्चा होती है तो पारद के शिवलिंग का विशेष वर्णन मिलता है। इसी शिवलिंग का पूजन कर रावण ने अपनी लंका को स्वर्ण में तब्दील कर दिया था। शिव पुराण में शिवजी का कथन है कि करोड़ शिवलिंगों के पूजन से जो फल प्राप्त होता है, उससे भी करोड़ गुना अधिक फल पारद शिवलिंग की पूजा कर और दर्शन मात्र से ही प्राप्त हो जाता है। ब्रह्म हत्या, गौ हत्या जैसे जघन्य अपराध पारद शिवलिंग के दर्शन मात्र से दूर हो जाते हैं। कहा जाता है कि पारद भगवान शिव का सबसे प्रिय है। इस शिवलिंग का जहां पूजन होता है वहां साक्षात महादेव वास करते हैं। पारद शिवलिंग के पूजन का फल सौ अश्वमेघ यज्ञों के बराबर माना गया है। यहां तक कि अकाल मृत्यु भी टल जाती है। हरिद्वार के कणखल क्षेत्र में स्थित है पारदेश्वर महादेव का मंदिर। यह हरिद्वार से लगभग दो किमी की दूरी पर स्थित है। बताया जाता है कि यह शिवलिंग 150 किलोग्राम पारद से बना है। इस आश्रम में तीन बड़े दर्शनीय स्थान है। पहला मृत्युंजय महादेव का मंदिर, दूसरा परदेश्वर मंदिर और तीसरा रुद्राक्ष का वृक्ष। जूना अखाड़ा के पंचदशानन अखाड़े का यह आश्रम है। इसे हरिहर आश्रम कहा जाता है। बारह ज्योतिर्लिंग के पूजन से जितना पुण्यकाल प्राप्त होता है, उतना पुण्य पारद शिवलिंग के दर्शन मात्र से मिल जाता है। बोलो हर हर महादेव।